नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं आपके साथ Dr. Karishma Kaushik और आज हम rashiphal में बात करेंगे जून 2023 का महीना वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। आपके राशि स्वामी मंगल होते हैं तो कहीं ना कहीं स्वभाव भी आपका गर्म मिजाज का ही होता है। जैसे कि हमने शुरुआत में बात करी थी मेष राशि के जातकों की, तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए 2023 जून का महीना कैसा रहने वाला है, क्या कहते हैं आपके टैरो कार्ड्स, चलिए जानते हैं। तो कार्ड्स आपके लिए आए हैं नाइन ऑफ वॉन्ड्स का, द हर्मिट का और टू ऑफ पेंटिकल्स का। इस समय पर थोड़ा सा आपको जो है बैलेंस करने की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत है, यानी कि हर एक चीज़ को बैलेंस करके चलना है, क्योंकि इस समय पर हो सकता है आप किसी चीज़ को लेकर के अनबैलेंस हो जाएं या अनफोकस हो जाएं। अनफोकस नहीं होना है। इस समय पर आप लोगों को लग सकता है इस महीने में कि बहुत सारे एफर्ट्स डाल लिए, जीवन में बहुत मेहनत कर ली और किसी चीज़ को लेकर के ख़ास तौर से जैसे कि आपका स्वास्थ्य यानी हेल्थ को लेकर के स्पेशली बहुत मेहनत कर ली, मगर अब नहीं हो रहा, तो ऐसा नहीं है। चलना हमारा काम है, रुकना हमारा काम नहीं है। तो इसीलिए आपको फोकस करते रहना है, अपने कार्य करते रहना है, अपने कर्म करते रहना है। इसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली ज़रूर मिलेगा। वृश्चिक राशि के जातकों की समय पे शनि की ढैया भी चल रही है, जिस वजह से वो थोड़ा ज़्यादा इस समय पे परेशान है। The hermit का कार्ड इस समय पे हमें शो कर रहा है कि कहीं ना कहीं जो आपकी लाइफ में अगर फादर फिगर या आपके फादर जो हैं वो हैं, तो उनकी सलाह मशवरा ज़रूर लें। अननेसेसरी एडवाइस किसी को भी इस समय पे बिल्कुल ना दें, नहीं तो आपको ही नुकसान होगा और आपका ही मजाक उड़ेगा। जितना लगे आपको कि कोई आपको सुनना चाहता है, कोई आपसे एडवाइस लेना चाहता है, केवल उसी की एडवाइस लें। अननेसेसरी एडवाइस ना तो दें ना ही लें। इसके अलावा जो आपके लाइफ में फादर फिगर हैं, जो आपसे उम्र में बड़े हैं, चाहे वो आपके बड़े भाई ही क्यों ना हो या आपके पिता या आपके पिता समान कोई व्यक्ति आपके जीवन में है, कोई भी कार्य करने से पहले उनसे इस समय पे सलाह ज़रूर लें। स्वास्थ्य का ध्यान रखने की खास तौर से ज़रूरत है। किसी भी तरह से धन राशि को बचा करके चलना है, यानी अनावश्यक धन खर्चा बिल्कुल नहीं करना है। अगर अननेसेसरी आप जो है धन खर्चा करते हैं तो आपको नुकसान हो सकता है, आने वाले टाइम में आपको इन चीज़ों को लेकर के सफ़र करना पड़ सकता है। वहीं पर थोड़ी बहुत परेशानियां आपको जो है पैसों को लेकर के ज़रूर आएंगी। हो सकता है इस समय पे आपकी पेमेंट्स अटके या कोई कार्य धन से संबंधित अटक जाए, जिसकी वजह से भी आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है। हेल्थ को लेकर के क्या गाइडेंस देते हैं हमें कार्ड्स, चलिए जानते हैं। हेल्थ को लेकर के जो कार्ड्स ने, एंजल्स ने गाइडेंस दी है वो दी है गुड नाइट स्लीप, एक अच्छी नींद ज़रूर लीजिए, किसी भी तरह से परेशानी को अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए। और इसके अलावा थोड़ा सा जो है अपनी क्रेविंग्स को, अगर यानी कि आप अगर किसी भी चीज़ की इच्छा रख रहे हैं तो उसको एडजस्ट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप उस चीज़ को नहीं नियंत्रित करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी आ सकती है। वहीं पर लव रिलेशनशिप को देख करके देखते हैं क्या कहते हैं आपके लिए कार्ड्स। वेडिंग का कार्ड आया है, यानी कि ये सिचुएशन एक तरह से आपकी लव रिलेशनशिप को लेकर भी बहुत अच्छी रह सकती है, मगर वही चीज़ है कि किसी भी तरह की परेशानी आपको ना तो अपने ऊपर आने देनी है ना अपने पार्टनर के ऊपर आने देनी है। इस समय पर जो लोग सिंगल हैं वृश्चिक राशि के जातक, उनके लिए रिश्ता आ सकता है, यानी कि अगर आप रिश्ता तलाश रहे थे शादी से संबंधित तो रिश्ता आ सकता है। इसीलिए जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि आपको किसी बड़े की सलाह लेने की ज़रूरत है, तो अगर कोई इस तरह का रिश्ता आता है तो आप सलाह मशवरा लेकर के ज़रूर उनसे वार्तालाप करके बात कीजिएगा और तभी हाँ कीजिएगा। ये नहीं कि मन में आया जो मर्ज़ी वो आपने कर लिया, तो ऐसा नहीं करना है और ना ही आपको अपनी अननेसेसरी एडवाइस किसी को देनी है। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको इस महीने में ध्यान रख करके चलनी है। अब आपके लिए क्या रहेगा? आपके लिए उपाय ये रहेगा कि आपको हनुमान जी की उपासना इस समय पर ज़रूर करके चलनी है। कहीं पर भी निकलने से पहले ओम हन हनुमंते नमः इस मंत्र का जप ज़रूर करें। नहीं कर सकते तो केवल हनुमान जी का नाम ही ले लीजिए, जय बजरंग बली बोल के ही घर से बाहर निकले ताकि आपके सारे कष्ट जो है उन सभी का आपको निवारण मिल जाए। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि धनु राशि के जातकों के लिए जून 2023 का महीना कैसा रहने वाला है। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। नमस्कार, जय श्री राधे।